MS Word 2016 के इस अध्याय में होम टैब में पैराग्राफ ब्लॉक के अंतर्गत आज आप सीखेंगे Bullets and Numbering option का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।
यदि आप अपने डॉक्यूमेंट में कोई मैटर पॉइंट वाइज लिखना चाहते हैं तो उसके लिए आप Bullets ऑप्शन का उपयोग कर सकते हैं। Bullets इंसर्ट करने के लिए होम टैब में पैराग्राफ ब्लॉक में जाकर Bullets ऑप्शन पर क्लिक करें। Bullets इंसर्ट हो गई हैं। अब जैसे जैसे पॉइंट लिखने के बाद आप एंटर की प्रेस करेंगे, ऑटोमेटिकली Bullets इंसर्ट होती जाएंगी। यदि आपको Bullets स्टाइल चेंज करना हो तो उसके लिए Bullets के पास दिख रहे ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें। यहाँ आपको अलग अलग स्टाइल के Bullets नजर आएंगी। इसमें से जो भी आपको पसंद आए उस पर क्लिक करें। ये देखिए, बुलेट स्टाइल चेंज हो गई है। यदि Bullets की जगह आप नंबर स्टाइल चाहते हैं तो Bullets ऑप्शन के पास ही Numbering option है, उस पर क्लिक करें। ये देखिए, जो पॉइंट्स हमने लिखे थे अब उनके आगे नंबर आ गए हैं। और अब जब पॉइंट लिखने के बाद आप एंटर प्रेस करेंगे तो आगे नंबर ही आएगा। यदि नंबर भी आपको अलग अलग स्टाइल में चाहिए तो ये यहाँ दिख रहे ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करें और यहाँ से जो भी स्टाइल आपको चाहिए उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर नंबर की बजाय आप ABC भी चुन सकते हैं। ये देखिए, नंबर स्टाइल चेंज हो गई है। यदि आपको पॉइंट के अंदर भी कोई सब पॉइंट लिखना हो तो उसके लिए Multilevel list पर क्लिक करें और यहाँ से जिस भी स्टाइल में सब पॉइंट चाहिए उस पर क्लिक करें। यहाँ से आप कोई सा भी स्टाइल चुन लें। अब यहाँ पर अगर आपको सब पॉइंट देना है तो उसके लिए टैब की प्रेस करें। ये यहाँ पर सब पॉइंट्स आना शुरू हो जाएंगे। जो भी आपका पॉइंट हो वो आप लिखते जाएं और एंटर की प्रेस करते जाएं तो ये सब पॉइंट्स आते जाएंगे। अगर आपको किसी और जगह पर सब पॉइंट्स चाहिए हों तो वहाँ पर जाकर के क्लिक करें। जैसे हमको फाइल टैब में सब पॉइंट्स चाहिए तो फाइल टैब के आगे हम क्लिक करेंगे और उसके बाद एंटर की प्रेस करेंगे। अभी यहाँ पर दूसरा नंबर आया है, पर जैसे ही हम टैब की प्रेस करेंगे यहाँ पर सब पॉइंट्स चालू हो जाएंगे।
जब आपको वापस मेन पॉइंट पर आना हो तब शिफ्ट और टैब कीज़ को एक साथ प्रेस करें। ये देखिए हम मेन पॉइंट पर आ गए हैं, पर हमारा जो अगला पॉइंट था होम टैब वो तीसरे नंबर पे चला गया है। हम चाहते हैं कि वो वापस दूसरे नंबर पे आ जाए तो उसके लिए डिलीट की प्रेस करें। ये देखिए वापस हमारे नंबर सही हो गए हैं। अब अगर आपको ये Bullets या नंबर्स हटाने हों तो उसके लिए आप इस पूरे टेक्स्ट को सिलेक्ट करें और इसके बाद अगर आपने नंबर्स दिए हैं तो Numbering पे जाकर और अगर Bullets दी हों तो Bullets पे जाकर के नन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर दें। ये देखिए सारे नंबर्स यहाँ से हट गए हैं। कई बार हमने पहले से मैटर लिखा होता है और हमको बाद में Bullets देना होती हैं या फिर नंबर देना होते हैं। जैसे यहाँ पर ये हमारे सारे पॉइंट्स लिखे हुए हैं और अब हमको इनमें Numbering करना है, तो उसके लिए हम पूरे मैटर को सिलेक्ट कर लेंगे जिस पर हमको Numbering करना है या Bullets देना हो, और उसके बाद Bullets देनी हो तो Bullets पे जाके क्लिक करेंगे और अगर नंबर्स देना हो तो Numbering पर जाकर के क्लिक करेंगे। ये देखिए ये नंबर्स आ गए। MS Word 2016 के इस अध्याय में होम टैब के पैराग्राफ ब्लॉक में आज आपने सीखा Bullets and Numbering option का उपयोग करना।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, अन्य लोगों के साथ इसे शेयर करें और नई वीडियोस की जानकारी के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।